मुंबई के मलाड में नगर सेविका योगिता सुनील कोली के मार्ग दर्शन में एक साथ चार कारेक्रमों का आयोजन किया गया जिसमें मलाड वार्ड क्रमाक 46 में रावलीला मैदान के नाम से प्रचलित मैदान के गेट के नूट्नी करन का कारें दिव्यांगों को निशुक स्कूटर वितर्ण स्थानी लोगों को मास्क सैनिटाइजर और उसका स्टैंड वित्रित किया गया और विक्षार ओपन किया गया साथ ही पांच वे कारेक्रम की घोशना की गई जिस तरीके से मुंबई में बलड की कमी हो रही है आगे भविष्य में बलड की कमी ना हो इसलिए बलड डोनेशन क्या आयोजित किये जाएंगे इस कारेक्रम में बीजेपी के नेता सुनील कोली के साथ कई बीजेपी के कारेकरता उपस्थित रहे और इन सारे कारेों का शुभारम स्थानिक सांसद गोपाल शेती के हाथों किया गया आई देखते है क्या कुछ कहा को स्कूटर निशुल का वित्रित किया गया और जो सोसाइटी के लोगों को स्थैनिटाइजर और उसका स्टैंड इसका वित्रित हुआ और साथ-साथ में व्रुक्षे लगाने का कारेकम भी हुआ और पाचवा कारेकम की घोष्णा भी हुआ जो ब्लड वापस शौटे जो मुंबई शहर में हुरा है तो आने वाले दिनों में ब्लड कैम्प भी किस प्रकार से आयोजन हो उसके बारे में भी चर्चा हुई वही इस कारेकरम के दोरान नगर सेविका योगिता सुनील कोली ने कहा कि वह अक्सर इस तरीके से विकलाम लोगों की अक्सर मदद करते रहेंगे और साथी साथ देखते हैं सुनील कोली ने क्या कुछ कहा ये भारतिय जनता पार्टी की सोच है इसलिए वो सोच से मैंने और खासदार गोपाल शिटी के मारगदर्शन से मैंने ये वितरन किया है और आने हाली समय भी और भी कुछ दिव्यांग लोगों को लगेगा वो भारतिय जनता पार्टी जरूर पुरा करें आज हमारे उत्तर मुंबई के आधरनिया खासदार गोपाल शिटी जी के शुबहस्ते ये पुरा राजे शाजी ग्राउंड आप देख रहे हैं यहां उसका प्रवेश द्वार उसका गेट और वो शेड के काम की शुरुवात हमारी यहां की नगर सेविका योगिता कोली इनके फंड से एक काम किया शुरुवात हुई है साती साथ करोना का काल चल रहा है इसके लिए आसपास के जितनी भी सोसाइटी है उनको सैनिटराइजर मास और हर विंग में पैंडल जो सैनिटराइजर पूछ करके अपने को दे का योगिता कोली के फंड से यहां जो विकलांग है उनको थ्री विलर स्कूटर का वितरण भी किया और अच्छे कॉलिटी का वितरण किया लगबत 40-48 अजार की वाइक है वो उनको वितरित किया गया ऐसे आज अनोखे कारेक्रम की आज बारिश होने के बाद भी यहां शु आज बाद किया